हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका द स्टडी विथ एसके में। दोस्तों, वर्ल्ड मैपिंग की क्लास लेकर आज हम फिर उपस्थित हैं। वर्ल्ड मैपिंग की क्लास में हम आपको अभी एशिया पढ़ा रहे हैं। एशिया में हमने आपसे एक संगठन के बारे में बताया। कौन सा संगठन था? तो वह संगठन था सार्क। तो सार्क संगठन के बारे में हम आपसे बातचीत कर रहे हैं, जिसमें अभी तक हमने आपको मालदीव के बारे में पूरी जानकारी दे दी, श्रीलंका के बारे में आपको पूरी जानकारियाँ मिल चुकी हैं और पाकिस्तान के बारे में पूरी जानकारियाँ आपको मिल चुकी हैं। आज का टॉपिक हमारा अफगानिस्तान रहेगा। आज हम आपको अफगानिस्तान के बारे में पूरी जानकारियाँ देंगे, करंट से इसको जोड़कर देखेंगे, इसका इतिहास, भूगोल, नदियाँ, दर्रे सभी हम जितने भी इसके इम्पोर्टेंट हैं सब कुछ देखेंगे। देखिए आप पहले ये तो हमने आपको वर्ल्ड मैप में दिखा दिया कि हमको सार्क पढ़ना है। अब हम आपको देखिए ग्लोब है, ग्लोब को आपने हर क्लास में देखा हुआ है, आप अपना एटलस खोल के रखिए। उसमें आज आपको अफगानिस्तान खोलना है और अफगानिस्तान के बारे में आप जो भी हम बताते चलते हैं उन पे आप मार्क करते चलिए। जो नोट करने वाली चीज़ें हैं हम कुछ नोट करते रहते हैं, आप भी नोट करते रहिएगा। तो देखिए हम एशिया का मैप आपको दिखाते हैं। देखिए साउथ एशिया का मैप है। साउथ एशिया के मैप में आप हमारे भारत को देख रहे हैं। भारत के साथ हमने इनके पड़ोसी देशों के बारे में आपको बताया था, जो सार्क संगठन हमने पढ़ाया था। तो सार्क संगठन में आप जानते हैं भारत के पड़ोसी देश शामिल थे। अभी हमने म्यांमार को नहीं बताया क्योंकि म्यांमार जो है यह अलग संगठन में आता, वह आसियान कंट्री में आता है। अभी हम सार्क संगठन के बाद जब आसियान शुरू करेंगे उसमें आपको Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam, Indonesia, इन सब की चर्चा आपसे करेंगे। अभी आपको सार्क पर फोकस करना है। सार्क देश में हमने अभी आपसे चर्चा किया कि मालदीव, श्रीलंका और पाकिस्तान, तीन देशों पे हमने चर्चा कर लिया। आज हमको अफगानिस्तान पे चर्चा करना है। अफगानिस्तान में आप जान रहे हैं करंट में यहाँ पर तालिबान का शासन है। अफगानिस्तान की सीमा हमारे भारत के जम्मू कश्मीर राज्य से पहले लगती थी, लेकिन जब से पीओके पाकिस्तान ने इस पर अधिकार कर लिया है, जिसको वह हम पाक अधिकृत कश्मीर के नाम से जानते हैं, और वह अपना गिलगिट बाल्टिस्तान और आज़ाद कश्मीर का क्षेत्र बुलाता है। तो इन सब के बारे में आज हम चर्चा शुरू करेंगे। तो देखिए पहले हम अफगानिस्तान के बारे में आपको इसकी राजधानी और भाषा, मुद्रा, संसद, राष्ट्रगान, राष्ट्रीय खेल, इसके कितने महत्वपूर्ण प्रांत हैं उनको आपको बता देते हैं। सबसे पहले आप देख लीजिए अफ़गानिस्तान का मैप, क्योंकि अफ़गानिस्तान का मैप आपको देख रहे हैं इस तरीके से दिखता है, तो आप उस हिसाब से अपना एटलस खोल लीजिए। एटलस में भी आप अगर देखते रहेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। इसमें जैसे प्रश्न भी पूछा जाता है अफ़गानिस्तान के संबंध में कि गोल्डन क्रिसेंट किस लिए प्रसिद्ध है, तो गोल्डन क्रिसेंट जो है वह अफीम उत्पादन देशों के लिए प्रसिद्ध है। तो उसमें तीन देश आते हैं, अभी हम आपको बारी बारी से बताएंगे। भारत ने इसका नया संसद बन, भवन बनवाया, सिंचाई बांध बनवाया और कई बांध बनवाए, जैसे सलमा बांध, सहतूत बांध। इन सभी बांधों का निर्माण जो है भारत के द्वारा किया गया। और अब की बजट में भी भारत ने इसको 200 करोड़ रुपए के लिए अलग से बजट पारित भी किया था। तो आपने मैप अभी तक अच्छे से देख लिया होगा। अब पहले हम आपको नोट करवा देते हैं अफ़गानिस्तान की राजधानी और इसकी मुद्रा, भाषा, ये सब पहले आप नोट कर लीजिए। तो आज हमारा टॉपिक है अफ़गानिस्तान। पहले आप अफ़गानिस्तान के बारे में जो छोटी-छोटी बातें हैं इनको तो नोट कर लीजिए, उसके बाद अभी हम बारी-बारी से इस पर चर्चा शुरू करते हैं। तो अफ़गानिस्तान को आप जानते हैं इसको किस नाम से बुलाया जाता है, तो इसको जो अभी तालिबान ने है और इसके पहले भी इसने अफ़गानिस्तान का नाम इस्लामिक अमीरात अफ़गानिस्तान कर दिया है। इस्लामिक अमीरात अफ़गानिस्तान इसका जो है नाम कर दिया गया है, लेकिन हम अफ़गानिस्तान के ही नाम से जानते हैं। अफ़गानिस्तान की राजधानी क्या है आप नोट कर लीजिए। अफ़गानिस्तान की राजधानी जो है वह काबुल है और यह जो है काबुल जो है यह अफ़गानिस्तान का सबसे बड़ा शहर है। काबुल राजधानी भी है और यहाँ का सबसे बड़ा शहर भी है। यहाँ पर भाषा क्या बोली जाती है? यहाँ पर भाषा एक फारसी है जिसको ये लोग दरी फारसी नाम से संबोधित करते हैं। तो पहली जो भाषा है वह दरी फारसी है और दूसरी भाषा यहाँ की पश्तो भाषा है। तो दरी भाषा, दरी फारसी भाषा और पश्तो भाषा, दो भाषा यहाँ पर प्रसिद्ध हैं। धर्म आपको पता है, यहाँ का जो प्रमुख धर्म है वह इस्लाम है। इस्लाम यहाँ का धर्म है और ये लगभग 99.7% लोग इस्लाम को मानने वाले हैं। अन्य में अगर हम देखें तो अन्य में अब जान रही हैं, जब 99.7% है तो 0.3% अन्य धर्म को फॉलो करने वाले लोग यहाँ पे निवास करते हैं। यहाँ की जो मुद्रा है, देख लिए पड़ोसी देशों में मुद्रा भी पूछी जाती है।
तो इसका अफगान अफगानी या फिर आप अफगान रुपया नोट कर लीजिए। अफगान रुपया यहाँ की मुद्रा है। और यहाँ की संसद, संसद अभी नया वाला संसद भारत ने बनवाया है। संसद को ये लोग नेशनल असेंबली के नाम से जाने जाते हैं। जैसे पाकिस्तान की भी संसद को नेशनल असेंबली बोला जाता है, उसी तरीके से यहाँ के भी संसद को नेशनल असेंबली बोला जाता है। और यह नेशनल असेंबली जो है यह द्विसदनीय है। अगर हम इनके द्विसदनीय नेशनल असेंबली के बारे में उच्च सदन और निम्न सदन की बात करें तो इनका जो उच्च सदन है उसको ये लोग मेसरानो, मेसरानो जिरगा नाम से जानते हैं। मेसरानो जिरगा, यह इनका उच्च सदन है। और जो निम्न सदन है उसको ये लोग बोलेसी जिरगा कहते हैं, बोलेसी जिरगा, यह इनका निम्न सदन होगा। अगर हम यहाँ के राष्ट्रगान की बात करें तो राष्ट्रगान के बारे में आप नोट कर लीजिए। यहाँ का राष्ट्रगान क्या है, राष्ट्रगान नोट कर लीजिए। राष्ट्रगान यहाँ का है ईश्वर महानतम है, या तो हिंदी में है ईश्वर महानतम है, या यहाँ का राष्ट्रगान है या हिंदी में है। अगर हम इसको पश्तो भाषा में आपको बताएं तो पश्तो में इसको क्या बोलते हैं, पश्तो में इसको मिल्ली सुरुद बोलते हैं, मिल्ली सुरुद, या इसी को सुरुद ए मिल्ली बोलते हैं, सुरुद ए मिल्ली, सुरुद ए मिल्ली इसको पश्तो भाषा में या मिल्ली सुरुद बोलते हैं। यह इसका राष्ट्रगान है। हिंदी में इसको ईश्वर महानतम है बोला जाता है। राष्ट्रीय वाक्य क्या है? राष्ट्रीय वाक्य अगर आप नोट करना चाहें तो नोट कर लीजिए, जिसको आप ध्येय वाक्य भी कह सकते हैं। जो ध्येय वाक्य या राष्ट्रीय वाक्य है वह इनका है कोई भी भगवान नहीं है। हिंदी में हम पहले लिख देते हैं, फिर इसको हम बता रहे हैं इनके जो भाषा है पश्तो में या अरबी भाषा, ये अरबी भाषा में इसका प्रयोग करते हैं। कोई भगवान नहीं है लेकिन अल्लाह, अल्लाह है और मुहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, और मुहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। यह इनका ध्येय वाक्य है। अगर इसको हम अरबी भाषा में आपको बताएं तो अरबी भाषा में इसका पूरा नाम है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुम रसूल अल्लाह। ये हमको उतने अच्छे से नहीं हम बोल पा रहे हैं, लेकिन आप गूगल करके देख लीजिएगा। अब हम अफ़गानिस्तान के राष्ट्रीय खेल के बारे में देख लेते हैं। यहाँ का जो राष्ट्रीय खेल है वह है बुझ क, बुझ बुझ कसी बुझ कसी, जिसका मतलब होता है बकरी पकड़ना। ये आपने कई फिल्मों में देखा होगा। तो इसके बारे में हम आपको बता देते हैं, बकरी बकरी पकड़ने का जो ये मतलब है, इसे दुनिया के सबसे जंगली खेलों में से एक माना जाता है। इस खेल में भाग लेने वाला जो प्रतिभागी है या घोड़े पर सवार होता है और मरे हुए बकरी को पकड़ करके एक खास सर्किल में ले जाके गिराता है। इसे अफगानिस्तान के उत्तरी इलाके में पिछले कई शताब्दियों से खेला जा रहा है। यह आज का नया नहीं है, पिछले जब शताब्दियों में शताब्दियों से यह खेल इनका चला आ रहा है। यहाँ पे क्रिकेट भी खेला जाता है। क्रिकेट के आप खिलाड़ी जानते हो, भारत के आईपीएल में और इनकी टीम भी है, वह बहुत से देशों के साथ मैच खेलती है। अगर हम इनके अफ़गानिस्तान के प्रांत के बारे में बात करें तो अफ़गानिस्तान में लगभग जो है चौंतीस प्रांत प्रशासनिक रूप से हैं। तो चौंतीस प्रांत इनके जिस पे प्रशासन होता है, चौंतीस प्रशासनिक प्रांत हैं, या इन्हीं को आप विभाग बोल सकते हैं। महत्वपूर्ण प्रांतों में इनका काबुल है, कंधार है, हेरात है, गजनी, बामियान, गौर, ये सब महत्वपूर्ण प्रांतों में हैं। अब हम इनके एक एक करके इनके बारे में पूरा देखना शुरू करते हैं। तो आप यह एशिया का मैप देख रहे हैं। एशिया के मैप में आपको अफगानिस्तान यहाँ पर पाकिस्तान के पश्चिम में दिख रहा होगा। देखिए, पाकिस्तान के पश्चिम में यह अफगानिस्तान आपको दिख रहा है। अब हम एक एक करके इस पे चर्चा शुरू करते हैं। देखिए, यह अफगानिस्तान का फिजिकल मैप है। इसमें आपको पठार, नदियाँ, पर्वत ये सब दिख रहे हैं। अफगानिस्तान पूरी तरीके से पूरा पहाड़ी इलाका है। आप देखिए यहाँ पर इसका ये पॉलिटिकल मैप है। पॉलिटिकल मैप आपको अच्छे से दिख रहा होगा। देखिए इसकी सीमा कहाँ कहाँ से लगती है। इसकी सीमा जो है, अगर हम पश्चिम में देखें तो ईरान से है, तुर्कमेनिस्तान से है, उत्तर में उज़्बेकिस्तान है, ताजिकिस्तान है, पूर्व में चीन है और भारत है और पाकिस्तान है। इस और यह जो देश है यह स्थलबद्ध देश है। अब हम आपको इसके बारे में बताना शुरू करते हैं। तो अफगा अफगानिस्तान जो है यह दक्षिण एशिया में स्थित एक देश है। अफगानिस्तान की राजधानी आपको काबुल यहाँ पर दिख रही होगी। यह काबुल जो है यहाँ का सबसे बड़ा शहर है।
अफ़गानिस्तान इस्लामी अमीरात, जो कि अफ़गानिस्तान जिसको कहा जाता है, अभी हमने बताया था कि अफ़गानिस्तान इस्लामी अमीरात इसने अपना नाम रख लिया है। यह दक्षिण एशिया में अवस्थित देश है जो कि विश्व का एक भू भू आबद्ध देश है। यह अप्रैल 2007 में अफ़गानिस्तान जो है सार्क का आठवां देश बना था। तो सार्क का आठवां देश कौन बना था? तो सार्क का आठवां देश जो है यह अफ़गानिस्तान बना था। अफ़गानिस्तान के पूर्व में हमने अभी बताया पाकिस्तान है और भारत है। पाकिस्तान इसके पूर्व में है और उत्तर पूर्व भारत को अगर हम देखें तो देखिए यहाँ पर इसके उत्तर पूर्व में मिलेगा पूरी तरीके से। पूर्व में तो नहीं है लेकिन उत्तर पूर्व का दिशा अगर हम देखेंगे तो भारत और चीन इसके उत्तर पूर्व में मिल जाएंगे। और अगर पूरे तरीके से उत्तर में देखना चाहें तो उत्तर में इसका देखिए ताजिकिस्तान है और उज़्बेकिस्तान है और यहाँ पर तुर्कमेनिस्तान है, उज़्बेकिस्तान की राजधानी। और यहाँ पर देखिए दुशांबे आपको दिख रहा है। और इसके पश्चिम में ईरान आपको दिख ही रहा है। तो कितने देशों के साथ इसकी सीमा लग रही? एक ईरान हो गया, तुर्कमेनिस्तान हो गया, तीसरा उज़्बेकिस्तान हो गया, चौथा ताजिकिस्तान हो गया, पांचवा चीन हो गया, छठा पाकिस्तान हो गया, सातवां भारत हो गया। तो सात देश इसके साथ सीमा साझा करते हैं। इसके ध्येय वाक्य के बारे में हमने बताया, जो छोटी छोटी जानकारियां थी हमने आपको लिख करके बता दिया है। और इसके हम बारे में कुछ पुरानी बातें अगर बताएं तो यह जो क्षेत्र है यह ऐसा भू रणनीतिक स्थान पर स्थित है जो कि मध्य एशिया और पश्चिम एशिया को भारतीय उपमहाद्वीप की संस्कृति से जोड़ने के लिए महत्वपूर्ण है। इस भूमि पर कुषाण वंश, हम्थलिन, समानी, गजनवी, मोहम्मद गौरी, मोहम्मद शाह अब्दाली, मुगल और दुर्रानी साम्राज्य अनेक दूसरे प्रमुख साम्राज्यों का उत्थान यहाँ पर हुआ है। प्राचीन काल में फारस तथा शक साम्राज्यों का अंग भी अफगानिस्तान रह चुका है। इसमें सिकंदर फारसी जो है शासक, जो कि दारा प्रथम को हराया था, तुर्क मुगल शासक बाबर, मोहम्मद गौरी, नादिर शाह, सिख साम्राज्य इत्यादि के नाम से भी अफगानिस्तान को जाना जाता है। इसमें जो है ब्रिटिश सेनाओं ने भी कई बार अफगानिस्तान पर आक्रमण किया है। वर्तमान में अमेरिका द्वारा तालिबान पर आक्रमण किए जाने के बाद नाटो की सेनाएं यहाँ बनी हुई थी, लेकिन 2021 में सभी सेनाएं अफगानिस्तान से जा चुकी हैं और अफगानिस्तान पर अब प्रमुख रूप से तालिबान का शासन हो चुका है। अब हम इसके प्रमुख जो नगर हैं उनको भी बता देते हैं और उन नगरों की क्या-क्या विशेषताएं हैं उन पे चर्चा करते हैं। देखिए, इसके प्रमुख नगरों में हम पहले काबुल को देख लेते हैं। काबुल यहाँ की राजधानी है, आपको अच्छे से पता है। इसका एक प्रमुख नगर है देखिए कांधार। कांधार यहाँ पर आपको नीचे दक्षिण में दिख रहा होगा, अच्छे से आप अपने मैप में देखिए और इसको हाईलाइट कर लीजिए। कंधार को लोग गन्धार प्रदेश के भी नाम से जानते हैं। जैसे कि महाभारत में इसका जिक्र है कि यहाँ पर जो गंधार नरेश शकुनी हुआ करता था, जो कि आप जानते हैं, जो कौरव थे उनका मामा था। यहाँ कई नस्ल के लोग रहते हैं, जिसमें पश्तून, पठानी या अफगानी लोग सबसे अधिक हैं। इसके अलावा जो उज्बेक, ताजिक, तुर्कमेन और हजारा भी शामिल हैं। यहाँ की मुख्य भाषा जो है वह पश्तो है। फारसी भाषा के अफगान रूप को दरी कहते हैं, अभी हमने आपको बता दिया है। वर्तमान में अफगानिस्तान में तालिबान का जो शासन है वह है, और यहाँ पर जो है कानून जो है या शरिया कानून लागू है। आप जानते हैं इसमें महिलाओं को कोई अधिकार नहीं दिया जाता। अफगानिस्तान के अगर हम नाम के बारे में चर्चा करें, आप देख लीजिए पहले यहाँ पर अफगानिस्तान का एक और मैप है, इसमें आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि इसकी सीमाएं किस देश के साथ अच्छे से लग रही हैं। तो आप देख लीजिए सबसे पश्चिम में ईरान के साथ, उत्तर में आपको तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान, तीन देश आपको दिख रहे होंगे। और इसका ये जो पतला वाला एरिया है आपको देखिए चीन के साथ दिख रहा होगा। तो उत्तर पूर्व में या पूर्व में आप कह सकते हैं या उत्तर पूर्व कहिए, अगर हम दिशाओं के हिसाब से देखेंगे तो यह दिशा देखिए उत्तर पूर्व कहलाएगी। यहाँ पे देखिए भारत का जो उत्तरी हिस्सा है वह पाकिस्तान में दिखा दिया गया है, क्योंकि इस समय इस पे पाकिस्तान का अधिकार है। तो अभी तो सीधी सीधी सीमा हमारी अफगानिस्तान से नहीं लगती, लेकिन हम तो मान के ही चलेंगे कि हमारी सीमा अफगानिस्तान के साथ लगती है। तो यहाँ से आपको देखिए जम्मू कश्मीर का जो एरिया वह भारत का है, तो यहाँ भारत से भी उसकी सीमा साझा हो रही है और चीन के साथ भी साझा हो रही है। तो इसकी सीमा पाकिस्तान से भी साझा हो रही है, सबसे अधिक सीमा इसकी पाकिस्तान से साझा हो रही है और यह भू आबद्ध देश है। अफगानिस्तान का अगर हम देखें, अफगानिस्तान इसका पूरा दो नामों से मिलकर बना, अफगान और स्थान। इसी को स्थान को चाहे स्थान भी आप कह सकते हैं, जिसका अर्थ होता है अफगानों की भूमि, इसका अर्थ होता है अफगानों की भूमि। जैसे कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, कजाकिस्तान, इन सब का अर्थ होता है भूमि या देश। तो अफगानिस्तान का अर्थ हो गया अफगानों का देश। सबसे अधिक जो यहाँ पर पश्तून नस्ल पाई जाती हैं। अफगान शब्द को अगर संस्कृत भाषा में लिया जाए तो यह अफगान से निकला हुआ माना जाता है। अफगान शब्द में जो गा की ध्वनि है, यह गा की नहीं है। अब हम अफगान के जो बारे में और भी देख लेते हैं, इसका इतिहास कैसा रहा है। तो अफगानिस्तान का इतिहास अगर आप देखना चाहें, देख लीजिए पहले यहाँ पे और अफगानिस्तान का एक फ़ोटो और लगा हुआ है, इसमें और भी क्लियर आपको अफगानिस्तान दिख रहा होगा। तो अफगानिस्तान का जो इतिहास है यह काफ़ी पुराना है। 1800 साल पहले यहाँ पर आर्यों का आगमन माना जाता है। इसके उत्तरी क्षेत्र में गांधार भी है। यहाँ पर आपको जो पाकिस्तान में हमने कल बताया था, यहाँ पे जो यहाँ पे तक्षशिला है, उसके उत्तर में गांधार महाजनपद था। गांधार महाजनपद के बारे में जो यहाँ पे कंधार है, लोग इसको गांधार मानते हैं, लेकिन इसके उत्तर में यहाँ पर गंधार जनपद था। गंधार जनपद महाजनपद जो है आप जानते हैं, या महाभारत में इसका जो महाकाव्य है महाभारत, उसमें इसका जिक्र मिलता है। ईसा पूर्व के 500 में जब फारस के हखामनी शासकों ने इसको जीत लिया था और सिकंदर के फारस विजय अभियान के तहत अफगानिस्तान भी यूनानी साम्राज्य का अंग बन गया था। इसके बाद यहाँ पर शकों का शासन आ गया। शक के जो शक जो हैं वह भारतीय अंग के थे। तो 230 के मौर्य शासन के अब तहत अफगानिस्तान का जो संपूर्ण इलाका मौर्य साम्राज्य में मिल चुका था, इसीलिए तो हम इसको अखंड भारत का हिस्सा मानते हैं कि मौर्यों का भी शासन यहाँ तक था। फिर इसमें सासानी शासक ने इसमें साम्राज्य पर विस्तार कर लिया। और इसमें हम ज़्यादा इतिहास के अंदर ना जाते हैं, बाकी जब आपको वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ाया जाएगा तो उसमें आपको इसमें ज़्यादा कुछ मिलेगा। आप जानते हैं यहाँ से अहमद शाह अब्दाली जो है या पानीपत के दूसरे युद्ध के लिए भारत पर आक्रमण किया था। नादिर शाह ने भी इसमें भारत पर आक्रमण किया था और कोहिनूर हीरा वगैरह सब लूट कर ले गया था। दिल्ली का जो तख्ते ताउस था वह भी लूट कर ले गया था। ये सब तो आप जानते हैं। और आप देख लीजिए, अगर हम आधुनिक काल के युद्ध के बारे में बताएं तो 19वीं सदी में आपको आंग्ल अफगान युद्ध में के बारे में पता होगा, जिसमें अफगानिस्तान का काफ़ी हिस्सा ब्रिटिश इंडिया के अधीन हो गया था, जिसके बाद अफगानिस्तान में यूरोपीय प्रभाव बढ़ गया था।
अब हम इनके प्रमुख शहरों के बारे में आपसे बात करते हैं। तो इसका जो यह प्रमुख शहर है काबुल, काबुल आप जानते हैं यहाँ इसकी राजधानी है और यहाँ पर जो संसद है उस संसद को, इसके काबुल राजधानी में संसद है या संसद भारत ने बनवाया है, भारत ने इसका निर्माण करवाया है। तो हमने आपको बताया काबुल की जो संसद है उसका निर्माण भारत ने करवाया है। लेकिन इस समय वर्तमान में 2021 से तालिबान ने इस पूरे देश पर कब्जा कर लिया और अभी संसद में तालिबान अपना शासन करता है। इसने अफगानिस्तान से अमेरिका के सैनिकों को पूरे देश से भगा दिया है। जैसे ही अमेरिकी सेना अपने देश लौट गई, तालिबान ने बहुत तेज़ी से पूरे कंट्री पर, पहले राजधानी पर, उसके बाद पूरी कंट्री पर अपना कब्जा कर लिया है। और यहाँ के लोग जो हैं आंदोलन कर रहे थे, लेकिन उनको भी मार दिया गया। और वो आपने वह दृश्य देखा होगा, लोग हेलीकॉप्टर पे लटक लटक के भाग रहे थे। और यहाँ पे जो अफगानिस्तान के पूर्व उपराष्ट्रपति थे अमरुल्लाह सालेह, उन्होंने तालिबान के काबुल पर कब्जा जमाया हुआ है। बंदूक की नोक पर आतंकी सरकार का संगठन भी इन्हीं लोगों के हाथ में है, जिनमें महिलाओं का कोई सम्मान नहीं है। अभी हमने आपको बताया, यह जो अफगानिस्तान का आपने फिजिकल मैप देखा है, फिजिकल मैप में आप देख ही रहे होंगे, अफगानिस्तान चारों ओर से ज़मीन से घिरा हुआ है। इसकी बड़ी सीमा जो है यह पूर्व की ओर है, जो कि पाकिस्तान से लगती है। तो इसकी जो सबसे बड़ी सीमा है देखिए, यह पूरे पाकिस्तान से लगती है। इसे डूरंड रेखा भी कहते हैं। सबसे पहले जो है डूरंड रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ करता था। डूरंड रेखा आप जानते हैं, मोर्टिमर डूरंड एक ब्रिटिश राजनयिक था जो कि भारतीय सिविल सेवा का अधिकारी था। इसने अठारह सौ तिरानवे में यह रेखा अफगानिस्तान अफगानिस्तान और भारत की सीमा को घोषित किया था। लेकिन आगे चल कर के यह डूरंड रेखा जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हो गया, अब यह डूरंड रेखा जो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में बॉर्डर रेखा का काम करता है। अब हम इसके पर्वतों के बारे में अगर आपको बताएं तो यहाँ का जो पर्वत है, देखिए हिंदू कुश पर्वत के बारे में हमने बताया था, इसका ज़्यादातर हिस्सा हिंदू कुश का या ज़्यादातर हिस्सा पाकिस्तान में है, लेकिन इसका कुछ हिस्सा हिंदू कुश जो पर्वत है इसका कुछ हिस्सा अफगानिस्तान में भी है।
तो हिंदू कुश का जो हिस्सा है या उत्तर पूर्व में ताजिका, ताजिकिस्तान से लेकर के अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में फैला हुआ है। इसका एक पर्वत है सिकरम पर्वत। सिकरम पर्वत या सिकारम पर्वत एक ही नाम है। यह जो पर्वत है यह अफगानिस्तान पाकिस्तान की सीमा पर स्थित है और यह भी हिंदू कुश का ही यह भाग है। हिंदू कुश पर्वत का ही यह शाखा है। यही सबसे महत्वपूर्ण पर्वत है। और यहाँ की अगर हम नदियों के बारे में बात करें, यहाँ की जो सबसे महत्वपूर्ण नदी है वह है हेलमंद नदी। हेलमंद नदी जो है यहाँ की सबसे महत्वपूर्ण नदी है। हेलमंद नदी अफगान की सबसे लंबी नदी मानी जाती है। अफगानिस्तान की सबसे लंबी नदी की अगर हम बात करें तो हमने अभी बताया इसका नाम है हेलमंद नदी। हेलमंद नदी अफगान अफगानिस्तान की सबसे लंबी नदियों में आता है। अगर हम आमू दरिया नदी की बात करें, आमू दरिया भी नदी यह जो है ताजिकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान की सीमा बनाते हुए यह अरल सागर में गिर गिर जाती है। इसमें आपको अरल सागर नहीं दिख रहा होगा, अभी हम आपको दूसरे मैप में दिखाते हैं। यह मध्य एशिया की सबसे लंबी नदी है। तो हम यहाँ पे आमू दरिया नदी के बारे में लिख देते हैं आपको एक आमू दरिया नदी। तो आमू दरिया नदी जो है यह मध्य एशिया की सबसे लंबी नदी है। इसको आपको मध्य एशिया जब हम पढ़ाएंगे इसमें और अच्छे से पढ़ाएंगे। मध्य एशिया की सबसे लंबी नदी आपको आमू दरिया मिलेगी जो कि अरल सागर में जाके गिरती है। देखिए अभी यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, अरल सागर दिख जाए तो। अरल सागर आपको यहाँ पर ऊपर दिख रहा होगा। देखिए यहाँ से आपको ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान की सीमा बनाते हुए या जाके अरल सागर में अपना जल गिरा देती है। अरल सागर आपको दिख रहा है या कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान की सीमा पर है। यह अब सूखने के कगार पर है। और इसमें हम अगर अफगानिस्तान और भारत के बारे में कुछ पृष्ठभूमि के बारे में बताएं तो अभी हम बताते हैं, लेकिन उसके पहले हम इसके कुछ शहरों के बारे में चर्चा कर देते हैं। जो इसके प्रमुख प्रांत हैं उनके बारे में हम आपको पहले बता देते हैं। इसके अभी कंधार प्रांत के पे हमने हमने बताया। कंधार प्रांत जो इसका द्वितीय राजधानी के रूप में प्रयोग किया जाता है।
कन्धार प्रांत इसके द्वितीय राजधानी के रूप में प्रयोग किया जाता है। और यहाँ पर आपको एक मिलेगा जगह बामियान। देखिए यह बामियान स्थान जो है, यह पूरा प्रांत बामियान है। तो यहाँ पर बामियान में एक भगवान बुद्ध की सबसे ऊंची प्रतिमा थी। यह विश्व में सबसे ऊंची प्रतिमा थी जिसे तालिबान के आतंकवादियों ने बम से उड़ा दिया था। अगर उसके हम बात करें, देखिए यहाँ पर हम फोटो लेकर आए हैं, देख लीजिए यह इतनी ऊंची प्रतिमा, इसमें आपको यह छोटा जो मनुष्य है देख लीजिए कितना छोटा दिख रहा है। और यह मूर्ति पूरे पहाड़ों को काट करके बनाई गई है। यह महात्मा बुद्ध की मूर्ति है, यह पहाड़ों को काट करके बनाई गई है। और देखिए यहाँ पर आपको देख लीजिए, अब यह जो है यूनेस्को द्वारा इसका नवनिर्माण करवाया जा रहा है। तो अभी आपको यहाँ पर कोई भी मूर्ति नहीं दिख रही है। जब इसका नवनिर्माण पूरा हो जाएगा तब यहाँ पर वह मूर्ति स्थापित कर दी जाएगी। यहाँ पर देखिए टेंट लगा और यहाँ पर देखिए कितने सब लोग हैं, वह भी कितने छोटे-छोटे दिख रहे हैं। गाड़ियाँ देखिए आपको कितनी छोटी दिख रही हैं। और यह देखिए पहाड़ी जो कैसे कैसे काट करके यहाँ पे बुद्ध की प्रतिमा बनाई गई थी, लेकिन जब तालिबान के आतंकवादी हैं इन्होंने इस प्रतिमा को गोला बम बारूद से सब उड़ा दिया। बाद में आप जानते हैं म्यांमार में रोहिंग्या प्रजाति रहती है, वहाँ पे रोहिंग्याओं को उसके प्रतिरोध में मार दिया गया। तो यह कार्यवाही कहीं होगी उसका असर कहीं और पड़ता है, आप जानते हैं अच्छी तरीके से। अगर हम यहाँ के प्राकृतिक संसाधनों के बारे में बात करें तो यहाँ पर प्राकृतिक संसाधन बहुत हैं। अफगानिस्तान में सोना, प्राकृतिक गैस, संगमरमर, कोयला बहुत सी सामग्रियाँ हैं जो अफगानिस्तान में प्रचुर मात्रा में पाई जाती हैं। और चीन ये सब सामग्रियों को निकालने के लिए अफगानिस्तान से अब एमओयू भी साइन कर रहा है। अब तालिबान को वह अपने नियंत्रण में कर रहा है। अफगानिस्तान में एक प्रमुख आकर्षण का केंद्र है जिसको आप जानते हैं दारुल अमन पैलेस के नाम से जानते हैं। एक यहाँ पर पैलेस है, हम यहाँ पे लिख देते हैं दारुल अमन पैलेस। दारुल अमन पैलेस जो है यह इसका नाम मतलब क्या होता है? शांति का निवास। दारुल अमन पैलेस होता है यह होता है शांति का निवास। यह जो दारुल अमन पैलेस है यह यूरोपीय शैली का महल महल है जो कि अब बर्बाद हो चुका है। अफगानिस्तान के काबुल के केंद्र से लगभग 16 किलोमीटर दूर स्थित था। यह काबुल प्रांत जो है, यह काबुल प्रांत में ही यह पैलेस स्थित था, लेकिन इसको भी बर्बाद कर दिया गया है। अभी हमने इसके प्राकृतिक संसाधनों के बारे में बताया। यहाँ पे प्राकृतिक संसाधन जो है वह बहुत ही यहाँ पर प्राकृतिक संसाधनों का महत्वपूर्ण भंडार स्थित है।
अब हम इसके बारे में आपको बताना शुरू करते हैं। हमने इसका इतिहास देख लिया, भूगोल देख लिया। अब हम इसके भारत के साथ कैसे रिश्ते हैं इसको देख लेते हैं। तो आपको हमने यहाँ के बता देते हैं। भारत जो है हमेशा से अफगानिस्तान को मदद पहुंचाता है। 2020 में भारत ने अफगानिस्तान को पचहत्तर हज़ार मीट्रिक टन अनाज भी भेजा था। 2021 में भारत ने पाकिस्तान के रास्ते पचास हज़ार मीट्रिक टन गेहूँ भेजा है। अभी भी भारत जो है पाकि अफगानिस्तान में तालिबान के शासन को स्वीकार नहीं किया, लेकिन जो वहाँ की आम पब्लिक है उसकी मदद तो करने के लिए भारत आगे आता है। अभी अलग से ही भारत ने 200 करोड़ रुपए का 2023-24 का जो बजट आया उसमें उसने अफगानिस्तान के लिए 200 करोड़ के लिए आर्थिक मदद भी दिया है। इसमें आपको अफगानिस्तान की नदियाँ जो हैं अच्छे से दिख रही होंगी। देखिए यह आमू दरिया नदियाँ जो है, देखिए यह हिंदू कुश पर्वत से निकलते हुए ताजिकिस्तान से होते हुए देखिए यहाँ से जा रही है, उज्बेकिस्तान होते हुए तुर्कमेनिस्तान की सीमा से ऐसे साझा करते हुए अभी हमने आपको दिखा दिया था, अरल सागर में यह गिरती है। और यहाँ पे देखिए पंजशीर घाटी है, यहाँ से भी एक नदी आ रही है जो कि खैबर दर्रा के पास से जाती है। तो यहाँ पर जो अभी हमने कल पाकिस्तान के में बताया था कि खैबर दर्रा यहाँ का बहुत ही महत्वपूर्ण है। खैबर दर्रा जो है यह काबुल को पेशावर से जोड़ता है। और यहाँ पे नदी देखिए, जो ये नदी है हेलमंद नदी, आप यहाँ पे हेलमंद नदी देख ही रहे हैं। हेलमंद नदी काफ़ी बड़ी नदी है जो कि अफगानिस्तान की सबसे लंबी नदी है। और एक गजनी से होकर नदी बहती है, इसको गजनी नदी ही ना, नाम से जाना जाता है या हरिहुद मुरगांव नाम से जाना जाता है। एक फराह नदी है, देखिए ये फराह नदी है। और एक हरी नदी है, हरी रिवर इसको नाम से जाना जाता है। और ये जो काबुल से होकर के नदी जा रही है, इसको यहाँ पर काबुल प्राचीन में इसको कुभा नदी के नाम से जाना जाता था। तो हमने यहाँ की नदियों के बारे में देख लिया, यहाँ का पर्वत देख लिया, हिंदू कुश पर्वत यहाँ पर भी है और उसकी जो सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला थी सिरम पर्वत, जो कि अफगानिस्तान की सीमा में है, उसको हमने आपको बता दिया। काफ़ी चीज़ें आपने इसमें देख ली होंगी। अब अगर हम अफगानिस्तान और भारत की पृष्ठभूमि के बारे में आपसे बात करें तो भारत और अफगानिस्तान जो है इसके बीच पारंपरिक रूप से मजबूत और मैत्रीपूर्ण संबंधों के लिए घनिष्ठ तकनीकी और आर्थिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक संबंध जरूरी हैं। भारत और अफगानिस्तान के बीच संबंधों की जानकारी सिंधु घाटी सभ्यता से मिलती है।
भारत और अफगानिस्तान के बीच संबंधों की जानकारी जो कि सिंधु घाटी सभ्यता से मिलती है। अगर उसके बाद हम बात करें 1980 के दशक में 1980 के दशक में सोवियत गणराज्य जो है, इसकी जो समर्थित डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ अफगानिस्तान जो है, इसको मान्यता देने वाला भारत एकमात्र देश था। भारत देश ने सबसे पहले इसके जो सोवियत गणराज्य की समर्थित पार्टी थी, जिसका नाम था, यहाँ पर हम लिख देते हैं, democratic democratic republic democratic republic of Afghanistan of Afghanistan. यह जो पार्टी थी, इसको मान्यता देने के लिए सबसे पहले भारत ही एक गणतंत्र देश भारत ही था जिसने सबसे पहले इस पार्टी को मान्यता दिया था। हालांकि 1990 में अफगानी जो गृहयुद्ध और तालिबान सरकार के दौरान युद्ध हुआ, जिससे भारत के साथ इसके आपसी संबंध प्रभावित हुए। और अफगानिस्तान में जो इसने 9/11 की घटना अमेरिकी नेतृत्व वाले युद्ध के बाद हुआ था, तो 9/11 की घटना आप जानते हैं, जिसमें पाकिस्तान ने और अफगानिस्तान ने मिल करके किया था 9/11 की घटना अमेरिका पर। उसके बाद से भारत और अफगानिस्तान के बीच में संबंध एक बार फिर जो है ख़राब हुए थे। दोनों के देशों के बीच में अगर हम सहयोग की बात करें तो रक्षा सहयोगों में भारतीय सैन्य अकादमी जो है अफगानिस्तान के सैन्य अधिकारियों को भारतीय प्रशिक्षण प्रदान करता है। 2014 में भारत ने अफगानिस्तान और रूस के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया। इस समझौते के अनुसार जो है रूस अफगानिस्तान को आवश्यक सभी सैन्य उपकरण प्रदान करता है और भारत इसका भुगतान करता है। तो रूस जो है अफगानिस्तान को सैन्य उपकरण प्रदान करता है और भारत उसका भुगतान करता है। भारत ने 2015 में अफगान वायुसेना को तीन रूस निर्मित M I twenty five fighter jet जो थे 25, यहाँ पे आप नोट कर लीजिए, फाइटर हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर प्रदान किए थे। या एम आई ट्वेंटी फाइव था, M I twenty five fighter helicopter 2015 में अफगान वायुसेना को ये कितने हेली, हेलीकॉप्टर थे? तो ये हेलीकॉप्टर तीन थे। तीन हेलीकॉप्टरों को रूस ने दिया था अफगानिस्तान को और इसका भुगतान भारत ने किया। आतंकवाद के विरुद्ध लड़ाई लेने के लिए भारत जो है दोनों देशों के बीच संबंधों में स्थिरता लाने के लिए लोकतांत्रिक और शांतिपूर्ण अफगानिस्तान बनाना चाहता है, लेकिन अफगानिस्तान विभिन्न तरीकों से आतंकी खतरों का सामना कर रहा होता है। अफगानिस्तान जो तालिबान है यह प्रमुख आतंकवादी समूह है। यह अफगानिस्तान में लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई सरकार पर कब्जा करने का प्रयास किया और आखिरकार में उसने उसमें सफलता भी हासिल की। अलकायदा के कई आतंकी समूह जो हैं वह हक्कानी नेटवर्क अफगानिस्तान में काफ़ी सक्रिय हैं। इस्लामिक स्टेट के आतंकियों के हालिया प्रभाव भी भविष्य में भारत पर भारी पड़ सकते हैं। अगर हम इसके आर्थिक सहयोग की बात करें तो आर्थिक सहयोग आप जानते हैं सौ से अधिक कंपनियों ने अफगानिस्तान में निवेश किया, जिसमें कृषि, संचार। तो अफगानिस्तान में भारत की लगभग सौ से अधिक कंपनियों ने इन्वेस्ट किया है, जिसमें आपको प्रमुख है तापी। तापी पाइपलाइन आप जानते हैं, जो तापी पाइपलाइन है यह तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान उसके साथ इंडिया में यह आना था। तो प्रस्तावित जो तापी पाइपलाइन है जो कि तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया के लिए है, यह पाइपलाइन अफगानिस्तान से होकर गुजरती है। यह तुर्कमेनिस्तान से भारत में प्राकृतिक गैस के आयात किए जाने के लिए बनाई गई है। अफगानिस्तान में इसको भारत ने बनवाया है। भारत, ईरान और अफगानिस्तान ने संयुक्त रूप से एक व्यापार समझौते पर भी हस्ताक्षर किया है। इस सौदे का उद्देश्य है चाबहार बंदरगाह में जो पाकिस्तान को घेर करके अफगानिस्तान के जो भू आबद्ध कंट्री होने होती है, इस तक पहुँचने के लिए निवेश किया है। तो ईरान का आप जानते हैं यहाँ पे चाबहार बंदरगाह जिसे भारत ने विकसित किया है। जब हम ईरान के बारे में पढ़ाएंगे तो इसमें आपको विस्तृत जानकारी देंगे। तो यहाँ से आपने जान जानते हैं इसको चाबहार को भारत ने किया है। इसके बाद यहाँ से वह रो, रोड लाइन और रेलवे लाइन बना करके अफगानिस्तान में पहुँच रहा है। अफगानिस्तान भारत के लिए महत्वपूर्ण क्यों है? तो अफगानिस्तान जो है यह एशिया के चौराहे पर स्थित है। यह जो है एशिया के चौराहे पर स्थित है, इसके लिए यह भारत के लिए रणनीतिक महत्व है। यह दक्षिण एशिया को मध्य एशिया और मध्य एशिया को पश्चिम एशिया से जोड़ने में मदद करता है। भारत का संपर्क ईरान, अजरबैजान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान के साथ अफगानिस्तान के माध्यम से होता हुआ आगे बढ़ता है। इसलिए अफगानिस्तान भारत के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण साबित होता है।
अफगानिस्तान भू राजनीतिक दृष्टि से भी भारत के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह भारत और एशिया के मध्य में स्थित है, जो व्यापार की सुविधा भी प्रदान करता है। अगर हम यहाँ पर अफगानिस्तान में तालिबान के उदय के बारे में आपको बताएं तो 90 के दशक में उत्तरी पाकिस्तान में, जो यहाँ उत्तरी पाकिस्तान है, यहाँ पर तालिबान का उदय हुआ था। जब अफगानिस्तान से सोवियत संघ की सेना वापस जा रही थी, यहाँ से आप देखिए, पहले अफगानिस्तान में सोवियत सेना थी, तो जब यहाँ से वापस जा रही थी तब पश्तूनों के नेतृत्व में तालिबान संगठन अफगानिस्तान में सामने आ गया। उन्नीस सौ चौरानवे में यह तालिबान खुल करके अफगानिस्तान में सामने आ गया और इसको प्रशिक्षण देने वाला यह पाकिस्तान था। तालिबान जो है सबसे पहले धार्मिक आयोजनों और मदरसों के जरिए उभरा, जिसमें ज़्यादातर पैसा सऊदी अरब से आता था। सोवियत संघ के अफगानिस्तान से जाने के बाद यहाँ पर कई गुटों में आपसी संघर्ष शुरू हो गया और मुजाहिदीनों से भी कई लोग परेशान थे। ऐसे हालात में जब तालिबान का उदय हुआ तो अफगान लोगों ने उनका स्वागत किया था। प्रारंभ में तालिबान को इतनी लोकप्रियता मिली, लेकिन बाद में इन्होंने भ्रष्टाचार का पर लगाम लगाया। अव्यवस्था पर अंकुश लगाकर अपने नियंत्रण में आने वाले इलाकों को सुरक्षित बना लिया ताकि लोग इनके व्यवसाय पर इनसे व्यवसाय कर सकें। दक्षिण पश्चिम अफगानिस्तान में तालिबान ने जल्द ही अपना प्रभाव बढ़ाया और सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में तालिबान ने ईरान सीमा से लगे, जो ईरान सीमा से लगा है, हेरात प्रांत पर कब्जा कर लिया। हेरात प्रांत हमने अभी आपको दिखाया नहीं क्या, हेरात प्रांत आप यहाँ पे देख सकते हैं, देख लीजिए हेरात प्रांत जो कि इसका महत्वपूर्ण प्रांत है। हेरात प्रांत आपको यहाँ पे ईरान से सटा हुआ दिख रहा होगा। धीरे धीरे तालिबान ने मानवाधिकार उल्लंघन और सांस्कृतिक व्यवहार व्यवहार के आरोप लगे लगने लगे और 2001 में अंतर्राष्ट्रीय आलोचना के बाद तालिबान ने विश्व प्रसिद्ध जो यहाँ पर बामियान में महात्मा बुद्ध की मूर्ति थी, इस प्रतिमा को नष्ट कर दिया। और इसके बाद जो पाकिस्तान अफगानिस्तान की सीमा, ये जो पश्तून इलाका है, खैबर पख्तूनख्वा, इसका जो अफगान पाकिस्तान का है, यहाँ पर तालिबान का कहना है कि यहाँ शांति और सुरक्षा का माहौल बनाएगा और सत्ता में आने के बाद शरिया लागू करेगा और उसने सत्ता में आने के बाद शरिया कानून को लागू भी कर दिया है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों जगह पर तालिबान ने या तो इस्लामिक कानून के तहत सजा लागू करवाई है, जैसे हत्या के दोषियों को सार्वजनिक फांसी देने का और चोरी करने के दोषियों के हाथ पैर काटने का, यह इनका शरिया का कानून कहता है।
दुनिया का ध्यान तालिबान की ओर तब गया जब न्यूयॉर्क ने 2001 में इसने न्यूयॉर्क पर हमला किया। 2001 में इसने तालिबान ने न्यूयॉर्क पर हमला कर दिया था, आपको पता है। अफगानिस्तान में तालिबान पर आरोप लगाया गया कि इसने ओसामा बिन लादेन और अलकायदा को पनाह दी, जिसने न्यूयॉर्क हमलों का दोषी बताया गया। तो 2001 में न्यूयॉर्क पर जो ओसामा बिन लादेन था उसने हमला किया और अलकायदा को इसने पनाह दिया, इसलिए तालिबान को और भी गंभीर निगाहों से देखा जाने लगा। इसके बाद 2001 में अमेरिका के नेतृत्व वाले गठबंधन ने अफगानिस्तान पर हमला कर दिया और इस पर 20 सालों तक अमेरिका ने इस पे नियंत्रण रखा। पिछले कुछ समय से अफगानिस्तान ने, अफगानिस्तान में तालिबान का दबदबा फिर बढ़ा और वह पाकिस्तान में मजबूत हुआ और तालिबान कई अनेक चरमपंथी संगठनों से भी आपसी तालमेल में लगा हुआ है। इसके बाद तालिबान ने बुरहानुद्दीन रब्बानी, जो कि सरकार है, उसको सत्ता से हटाकर अफगानिस्तान की राजधानी काबुल पर कब्जा कर लिया और उन्नीस सौ अट्ठानवे में आप जानते हैं अफगानिस्तान के लगभग 90 फीसदी क्षेत्रों पर तालिबान का नियंत्रण हो गया था। भारत हवाई संपर्क, बिजली संयंत्र के पुनर्निर्माण, स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में निवेश करने के साथ साथ अफगानिस्तान में सिविल सेवकों और सुरक्षा बलों को प्रशिक्षित करने के कार्य भी करता है। भारत ने अफगानिस्तान में, हम आपको यहाँ पे अब लिख देते हैं कौन-कौन सा कार्य किया है। तो यहाँ पर भारत ने यहाँ पर सलमा डैम बनवाया है। सलमा डैम को भारत ने अफगान इंडिया फ्रेंडशिप डैम के तरीके से देखते हैं। यहाँ का संसद भवन जो है, संसद भवन भारत ने बनवाया है। यहाँ पर पन बिजली जो है, तो बिजली विभाग उद्योग जो है, सिंचाई बांध है, ये सब भारत ने बनवाए हैं। यहाँ का सहतूत बांध, सहतूत बांध भी भारत ने बनवाया है और भी बहुत से महत्वपूर्ण कामों को भारत के द्वारा किया गया है। और यह जो इसका हेरात प्रांत है, यहाँ पे देखिए हेरात प्रांत में ही अफगान इंडिया फ्रेंडशिप डैम, जिसको सलमा डैम से जाना जाता है, तो सलमा बांध इसका हेरात प्रांत में बना हुआ है। तो भारत ने सलमा डैम को, जिसको सद्भाव, जो कि अफगानिस्तान इंडिया फ्रेंडशिप डैम के रूप में जाना जाता है, इसका निर्माण हेरात में प्रांत में करवाया है। सद्भावना के संकेत के रूप में भारत ने अफगानिस्तान में नया संसद भवन का निर्माण करवाया है। 2014 में कंधार में राष्ट्रीय, जो इसका एक कंधार प्रांत है, यहाँ पर राष्ट्रीय कृषि विज्ञान और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय की स्थापना की है। भारत ने अफगानिस्तान में 2500 मील से अधिक सड़कों का निर्माण किया है। अफगानिस्तान में 200 से अधिक सार्वजनिक और निजी स्कूलों का निर्माण किया है। 1000 से अधिक छात्रों को छात्रवृत्ति दी है और जबकि 16,000 से अधिक अफगान छात्र भारत में पढ़ाई करने के लिए आए हैं। और हम इसके बारे में बात करें तो भारत के लिए अफगानिस्तान में चुनौतियाँ क्या है? अफगानिस्तान को सहायता प्रदान करने के लिए भारत का जो प्रयास है यह भौगोलिक समीपता और सीमित पहुंच के कारण बाधित हो रहा है। आप जान ही रहे हैं, यह भूआबद्ध देश है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान की मौजूदा सुरक्षा स्थिति में पर्दे के पीछे से हक्कानी नेटवर्क का हस्तक्षेप जारी रहता है। अफगानिस्तान में अलकायदा और आईएसआईएस के प्रभाव के कारण बढ़ते आतंकवाद ने भारत के लिए सुरक्षा संबंधी चिंताएं बढ़ा दिया है। अफगानिस्तान सबसे अधिक अफीम उत्पादन देशों में से एक है। अभी हमने आपको ऊपर बताया था, यहाँ पे आप देख लीजिए, हमने यहाँ पे आपको गोल्डन क्रिसेंट बताया था। तो जो गोल्डन क्रिसेंट है, गोल्डन क्रिसेंट की संज्ञा इसको क्यों दी जाती है? तो गोल्डन क्रिसेंट की संज्ञा इसलिए दी जाती है क्योंकि यहाँ पर अफीम का उत्पादन किया जाता और यह अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ईरान इन तीनों देशों में इसकी अधिकता है। सबसे ज़्यादा अफगानिस्तान में इसका उत्पादन होता है, तो इसलिए इसको गोल्डन क्रिसेंट देशों में रखा जाता है। तो गोल्डन क्रिसेंट देश में कितने देश आते हैं? इसमें तीन देश आते हैं, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ईरान। अफगानिस्तान से ड्रग्स की तस्करी पंजाब के साथ अन्य भारतीय राज्य में होती है, जिसमें युवाओं को प्रभावित किया जाता है। साथ ही साथ आतंकवाद और संगठित अपराध को भी बढ़ावा मिलता है। 2011 में अफगानिस्तान और पाकिस्तान ने अफगानिस्तान पाकिस्तान व्यापार और पारगमन समझौता जो है इस पर हस्ताक्षर किया, जो भारत और अफगानिस्तान के बीच द्विपक्षीय व्यापार में बाधक रहा। अफगानिस्तान में बढ़ते चीनी प्रभाव ने भारत के लिए एक कूटनीतिक चुनौती भी पेश कर दी है। यहाँ पर आप जान ही रहे हैं, जो यहाँ पे प्राकृतिक संसाधन, उन संसाधनों को निकालने के लिए चीन यहाँ पर अब आगे बढ़ चुका है। अगर हम निष्कर्ष की बात करें तो कई चुनौतियों के बावजूद भी भारत का अफगान अफगानिस्तान से संबंध पहले से अधिक मजबूत हुआ है। अफगानिस्तान में निरंतर पुनर्निर्माण और ठोस सामाजिक आर्थिक विकास की भारतीय नीति ने इस युद्धग्रस्त देश में शांति और समृद्धि लाने में मदद की है। भारत अफगानिस्तान के साथ एक महत्वपूर्ण साझेदारी विकसित करने के लिए उत्सुक है। अफगानिस्तान में भारत की छवि आज भी लोकप्रिय देशों के रूप में है, लेकिन अगर यहाँ सुरक्षा की दृष्टि से माहौल बिगड़ता है और तालिबान हावी रहता है तो जितना भी काम भारत ने वहाँ किया है उसका महत्व नहीं रह जाएगा।
स्पष्ट है कि आर्थिक रूप से अस्थायी, राजनीतिक रूप से स्थिर और सामाजिक रूप से समावेशी अफगानिस्तान भारत के लिए बेहद ज़रूरी है और संबंधों की नई दिशा में आगे बढ़ने का वक्त अब आ चुका है। तो अफगानिस्तान के बारे में हमने आपको बहुत सी जानकारियाँ दी, आपको इन जानकारियों में काफ़ी स्थिरता आई होगी। तो आज का क्लास हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आगे क्लास आपकी निरंतर चलती रहेगी, उसके लिए आप चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।